वो कहते हैं ना कि जिन सवालों को कई साल पहले पीछे छोड़ाए आज वो एकदम से फिर आपके सामने आकर खरे हो जाए तो आप क्या करेंगे यहां बात हो रही है उस प्यार की जिससे पीछा छुडाने के लिए ना जाने आपनी क्या-क्या हतकंडे अपनाए थे ऐसा ही कुछ हमें बिग बॉस के घर में रह रही तीवी की संसकारी बहू रुबीना दिलैक के साथ होता हुआ दिखाई दे रहा है जिनके एक्स बॉइफरेंड अविनाश सचदेव एक बार फिर उनकी जिन्दीगी में एंट्री मारने को तयार है रुबीना और अविनाश के रिष्टे के बारे में शायदी कोई ऐसा हो जो ना जानता हो एक दूसरे का चेहरा तक नहीं देखने वाला ये कपल कब एक दूसरे के प्यार में पर गया पता ही नहीं चला हलाकि इतना प्यार होने के बाद भी दोनों का रिष्टा ज्यादा समय तक नहीं चल पाया और साल 2013 में दोनों एक दूसरे से अलग हो गए जहां अविनाश ने रुबीना संग ब्रेक अप को आपस में ताल में न बैट पाने का कारण बताया तो वही रुबीना ने एक्टर पर धूखा देने का आरोब लगाते हुए कहा था शुरुआत में मैं खुद से ही पूछा करती थी कि आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यूं हुआ हाला कि अब मैं सोचती हूँ कि अच्छा हुआ कि ये मेरे साथ हुआ क्योंकि इनी सब चीजों ने ही मुझे बहतर इंसान बनना सिखाया है अगर ऐसा नहीं होता तो मैं नई रिष्टे की खुबसूर्ती कभी नहीं देख पाती खेर ये तो रही अभिनाश सचदेवा और रुबीना दिलैक की बात लेकिन कभी सोचा है अनगलग रास्ते होने के बाद भी अगर आपको किस्मत एक साथ लाकर खड़ा कर दे तो आप इस सिचुएशन पर कैसे रियक्ट करेंगे बिग बॉस 14 से जुड़ी ऐसी ही और भी कई खबरों को सबसे पहले पाने के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ